गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, ये B S C part one honours का फिफ्थ पेपर है मैथमेटिकल STATISTICS, जिसमें हमने पिछली बार स्टार्ट किया था मोमेंट्स। मोमेंट्स मोमेंट्स की जो डेफिनेशन मैंने दी थी आघूर्ण, जिसको आघूर्ण भी बोलते हैं, आघूर्ण, इसकी डेफिनेशन दी थी कि यदि किसी बारंबारता बंटन में चर के मान, सपोज कीजिए चर का मान मेरे पास x one, x two variable के मान मेरे पास अप टू एक्स एन है, और इनके करस्पॉन्डिंग यानी इनकी बारंबारता है, फ्रिक्वेंसीज मान लीजिए मेरे पास है F one, F two, F three up to F N, बारंबारताएं हैं, तो किसी आर्बिट्री पॉइंट या बिंदु यानी किसी स्वेच्छ बिंदु ए के प्रति, ए के प्रति हम आरवा आघूर्ण, आरवा आघूर्ण जिसको कि मैंने पिछली बार डिफाइन किया था म्यू डैश आर से, म्यू डैश आर, ये आर एक्चुअल में इसके म्यू डैश आर, ठीक है। म्यू डैश आर किस टाइप से आप डिफाइन करेंगे, mu dash r this is equal to one upon n summation i from one to n f of i और एक्स आई माइनस ए और आर। अब यहाँ पे क्या क्या चीज है देखिए, ये जो एन है कैपिटल एन, हमें पता है कैपिटल एन हमारे पास क्या है, आप पहले पढ़ के आए होंगे, this is equal to sum of frequencies, ठीक है। उसके बाद हमने कहा था आरवा आघूर्ण, तो ये आरवा आघूर्ण इसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये आर, ठीक है। और एक आपने कहा था ए के प्रति, बिंदु ए के प्रति, वो ए आपके पास यहाँ पर ये आ रहा है, ठीक है। अब अगर हम ये कह दें इसी डेफिनेशन में, तो ये तो मेरे पास क्या हुआ, सिंपल आघूर्ण, सिंपल मोमेंट की मेरे पास ये डेफिनेशन हुई है कि mu dash r equal to one upon n summation i from one to n f i x i minus a raise to the power r, this is the rth moment. अगर यह मैंने आर लगाया तो आरथ मोमेंट मेरे पास आ जाएगा, ठीक। अब अगर कहते हैं कि सेंट्रल मोमेंट को डिफाइन करना है, तो सेंट्रल मोमेंट में मैंने आपको क्या करा बताया था, केंद्रीय आघूर्ण, सेंट्रल मोमेंट, दिस इज केंद्रीय आघूर्ण। केंद्रीय आघूर्ण में जो मेरे ऊपर डेफिनेशन जो मैंने लिखी थी वन, ये इक्वेशन नंबर वन जो था, इसमें व्हेन जो मैंने आर्बिट्री पॉइंट लिया था ना, a equal to x bar, a equal to x bar का मतलब क्या है, एक्स बार जो है वो मेरा मीन है, X bar mean है और हम मीन को किस टाइप से वहाँ डिफाइन करके आ चुके हैं। मेरे पास होता था वो one upon n summation i from one to n f of i x i, ये मेरे पास होता था एक्स बार के बराबर होता था ये, ठीक है ना। तो ये हमने मीन वहां पर डिफाइन किया है, पहले छोटी कक्षाओं में पढ़ के आए हैं माध्य को। तो अगर मैं कहता हूं when a equal to x bar हो तो बंटन का आगुण इसके समांतर माध्य के प्रति, ये एक्चुअल में समांतर माध्य, ये मीन का मतलब क्या है, समांतर माध्य के प्रति, यानी ए की जगह मैं एक्स बार रख रहा हूं तो मेरे पास समांतर माध्य, तो उसका आरवा केंद्रीय आगुण क्या होगा, आरवा केंद्रीय आगुण, आरवा केंद्रीय आगुण का मतलब क्या है, यहाँ पर अब डैश मैं हटा देता हूँ इसकी डेफिनेशन में, क्योंकि हम इसको आ, हमारे सिंबल में इसी टाइप से लिखेंगे म्यू आर, और अब मैंने सिर्फ ए बार ए की जगह क्या लिखा है, I from one to n f of i x i minus x bar और ये आर, आर आगुण है तो ये ये मेरा कहलाएगा केंद्रीय आगुण। इक्वेशन नंबर टू जो है वो मेरे पास कहलाएगी केंद्रीय आगुण, ठीक है। अब हम यहाँ इसका थोड़ा डिडक्शन देख लेते हैं, पर्टिकुलर केसेस इसके पढ़ लेते हैं। पर्टिकुलर केसेस जो है उसमें फर्स्ट केस हम डिस्कस कर रहे हैं r equal to zero. R equal to zero हम लेते हैं तो इक्वेशन नंबर वन हमारे पास क्या हो जाएगी, इक्वेशन नंबर वन में r equal to zero लोगे तो आपके पास कितना हो जाएगा, मैंने बताया था वन अपॉन एन और summation i from one to n f i, ये तो जीरो करते ही आपके पास वन हो जाएगी क्वांटिटी, तो इसकी वैल्यू कितनी हो गई वन, क्योंकि summation f i x i जो है, सॉरी समीशन एफ आई जो है वो आपके पास किसके बराबर था, अभी मैंने बताया था, this is equal to capital N. तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा, और इसी तरीके से यहाँ पर भी जब हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से मेरे पास क्या आ रहा है, this implies mu r equal to zero किया ना, तो this equal to mu zero, this is equal to one. यानी मेरे पास केंद्रीय आगुण और आगुण दोनों ही जब मेरे पास अगर आरवा आगुण नहीं होके अगर जीरो के है तो वो मेरी वैल्यू दे देगा this is equal to one, दोनों पे मेरे पास सेम रहेगी। और हमको इसको कमिट टू मेमोरी यानी हमें ये याद रखनी पड़ेगी, आगे हमको इसको डायरेक्ट यूज करना है वैल्यूज को। अब मैं सेकेंड वाली बात करता हूँ, r equal to one.
R equal to one लेते हैं तो हमारे पास क्या था, mu one dash this is equal to one upon n summation i from one to n f of i x i minus a, ये वन हो गया, ठीक है। दिस इज इक्वल टू, अब जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, इस डेफिनेशन से तो मेरे पास आ रहा है ये एक्स बार, यानी एक्स बार माइनस ए, और इसको हम क्या लिखते हैं, डी। ये एक्चुअल में आपको, आप प्रीवियस क्लास में जो पढ़ के आए होंगे उससे आपको पता चलेगा। तो यहाँ से एक कंक्लूजन मेरे पास निकल गया, दिस इंप्लाइज प्रथम आगुण जो है mu dash one equal to D. अब जरा दूसरा केस भी डिस्कस कर लें। Mu one this is equal to one upon n summation i from one to n f of i x i minus x bar, x i minus x bar. अब जब इसको डिस्कस करूंगा तो ये यहाँ था और ए की जगह मुझे एक्स बार रखना है, this is equal to zero. तो यहाँ से मेरे पास क्या रिजल्ट आ गया, केंद्रीय आघूर्ण जो आया है वो मेरे पास आ गया जीरो, और जबकि यहाँ पर मेरे पास क्या आया था, डी के बराबर आया था। ये यहाँ चेंज आपके पास आ रहा है। जरा हम r इक्वल टू टू भी ले लेते हैं, r equal to two, r equal to two, तो mu two dash this is equal to one upon n summation i from one to n f of i x i minus a और ये टू, जब दो ले रहे हैं तो यहाँ पर ये आ जाएगा। इसको जरा मैं सॉल्व करता हूँ, i from one to n, और ये आपके पास कितना आ जाएगा, ये अगर आपको ध्यान होता this is equal to S square के बराबर होता है, this is equal to S of square. और इसी तरीके से जब मैं केंद्रीय आघूर्ण की बात करता हूं तो केंद्रीय आघूर्ण में mu two this is one upon n summation i from one to n f of i x i minus x bar का square, this is equal to what. ये आपको पुराने रिलेशन आप इसको चैप्टर नंबर थ्री और फोर से पढ़ सकते हैं। मैंने आपको कहा था पहले वाले लेक्चर में कि थ्री और फोर आपको वहां से पढ़ने पड़ेंगे, मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी और मेजर ऑफ डिस्पर्शन में से आपको ये सारी चीजें मिल जाएगी। तो ये थे आपके पास फर्स्ट टू मोमेंट्स और फर्स्ट टू सेंट्रल मोमेंट्स के हमने डायरेक्ट वैल्यूज निकाल रखी है, ठीक है। अब हम यहाँ डिस्कस करते हैं अगर रिलेशन बिटवीन म्यू और म्यू डैश आर में अगर हम संबंध स्थापित करना चाहें तो वो हम किस टाइप से करते हैं, जरा उसको हम देखते हैं। ये डेरिवेशन अच्छा है, इसको आ भी जाता है कभी। ये आपके पास है relation between moments about mean about mean in terms of in terms of moments about any point, moments about any point and vice versa, and vice versa। ठीक है, इसका मतलब क्या है, मुझे म्यू डैश आर तथा म्यू आर के बीच रिलेशन, संबंध स्थापित करना है, के बीच में मुझे संबंध बताना है। Relation between moments about mean का मतलब क्या हुआ, म्यू म्यू आर, और एनी पॉइंट का हो गया म्यू डैश आर। तो मुझे रिलेशन बिटवीन म्यू डैश और म्यू आर में मुझे रिलेशन बताना है। ठीक है, तो मैं इसको स्टार्ट करता हूँ। इसका प्रूफ या सॉल्यूशन जो भी आप लिखना चाहो, इसका प्रूफ आपके पास हो जाएगा। म्यू आर की वैल्यू मेरे पास क्या है, this is one upon n summation I from one to n f of I X I minus X R, X I minus X bar R, and this is equal to one upon n summation I from one to n, और ये मेरे पास हो गया f of I X I minus A, मैंने एक ऐड किया है और एक को सब्ट्रैक्ट करते हुए minus X bar raise to the power R. ठीक है, this is equal to one upon n summation of F I, summation of F I. यहाँ पर आपके पास क्या हो जाएगा, इसको अभी ऊपर मैंने डिस्कस किया है, इसकी वैल्यू किसके बराबर है, इसकी वैल्यू किसके बराबर है और इसकी वैल्यू किसके बराबर है। एक तो मेरे पास है डी आई और एक है मेरे पास डी, यानी अगर मैं यहां से लिखूं X I minus A this is equals to D I, ठीक है, और अगर X bar A this is equal to only D, तो इन दोनों की वैल्यू को अगर मैं सब्सटीट्यूट करूं तो मेरे पास क्या आ जाएगा, D I minus D raise to the power R. ठीक है, अब मैं इसको बाइनोमियल से खोल लेता हूँ। बाइनोमियल से खोलते हैं तो हमारे पास क्या क्या टर्म आती है, sorry, one upon n summation I from one to n, मैं बार बार नहीं लिख रहा हूँ, अंडरस्टूड है। एफ ऑफ आई मैंने बाहर ले लिया, पहली बार खोलूंगा तो क्या हो जाएगा, D I raise to the power R plus N C R होता है ना, तो आर सी वन डी आई पे तो पावर माइनस हो जाएगी और डी की पावर सब बढ़नी शुरू हो जाएगी। प्लस सेकेंड टर्म भी मैं लिख देता हूँ, R C two D I R minus two और ये हो जाएगा डी स्क्वायर, ठीक है। और कहाँ तक चलता चला जाएगा, क्योंकि प्लस माइनस है तो मैंने ये ध्यान नहीं दिया यहाँ पर, ये माइनस आएगी टर्म, ऑल्टरनेट टर्म है ना, तो यहाँ भी मेरे पास माइनस ही आएगी आगे की टर्म। और डैश डैश करके लिखूंगा तो लास्ट टर्म में मैं लिख दूंगा minus one raise to the power R और D R, minus one raise to the power R और डी आर। अब मैं एक एक को सेपरेट करता हुआ चला जाता हूँ, जिससे मेरे पास रिलेशंस बनते चले जाएंगे। One upon N summation I from one to N F of I D I R, ठीक है, पहला वाला ये हो गया। दूसरा वाला हो जाएगा minus N R C one, हमारे ध्यान में एन ही रहता है तो हम एन ही लिख रहे हैं, this is R C one, और ये हो जाएगा one upon N summation I from one to N, और यहाँ पर कितना हो जाएगा F I D R minus one और डी। एक और टर्म लिख लेते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, R C two one upon N, और ये हो जाएगा summation I from one to N F of I D I R minus two और डी स्क्वायर, और लास्ट की टर्म आपके पास आई रही है माइनस वन की power R one upon N F I D square, ठीक है, समीशन में है ये एफ आई। अब इसको एक एक को सॉल्व करते हैं अपन। पहले वाले से देखो मेरे पास क्या आ रहा है, पहली वाली डेफिनेशन किसको बता रहा है, this is equal to mu dash R की वैल्यू बता रहा है, म्यू डैश आर, हमने इधर लिया था म्यू आर, ठीक है। सेकेंड आ रही है आपके पास minus R C one, R C one ही रहेगा, और ये कितना हो जाएगा, जो पावर यहाँ पर है उसका बन जाएगा mu R minus one dash multiply by D. Second हो जाएगा R C two mu dash R minus two D square, और लास्ट में चलते चलते मेरे पास आ जाएगा minus one raise to the power R minus one raise to the power R mu one R, mu one R, ठीक है, mu dash one, mu dash one R.
इसको फिलहाल तो मैं डी आर ही लिखूं क्योंकि मैंने अभी तक चेंज नहीं किया ऊपर से अभी तक। This is equal to D R D of R. अब एक स्टेप और नीचे चलते हैं। दिस इज इक्वल टू, ये तो म्यू डैश आर तो म्यू डैश आर ही रहेगा, माइनस आर सी वन, ये हो जाएगा mu R minus one dash D. D कितना था आपके पास उधर, म्यू वन डैश, याद करो आप, अभी हमने जस्ट निकाला है, plus plus R C two mu dash R minus two D square. D square की वैल्यू क्या थी, म्यू वन स्क्वायर। जो यहाँ डी है वो वहाँ स्क्वायर कर दिया मैंने ओनली, और ये डैश भी है, जरा ध्यान रखना, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे लिख देता हूँ, थोड़ा सफाई से लिख देते हैं इसको, कंफ्यूजिंग नहीं होना चाहिए। म्यू वन डैश और स्क्वायर, ये डी था मेरे पास। तो लास्ट में चलते चलते मेरे पास क्या आ जाएगा, minus one raise to the power R, और ये है डी आर, डी आर का मतलब हो जाएगा डैश की पावर आर, ठीक है। तो ये मेरे पास रिलेशन है म्यू आर और म्यू डैश आर में, क्योंकि इधर देखिए सारा का सारा म्यू डैश में आ गया है और लेफ्ट हैंड साइड जो है वो मेरे पास किसमें आ रहा है, म्यू में। तो ये रिलेशन है, relation between mu and mu dash R, ठीक है। अब इसके कुछ पर्टिकुलर केसेस हैं, उसको हम अपने नेक्स्ट आर्टिकल में डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट चैप्टर में, नेक्स्ट लेक्चर में। तो अब इसको थोड़ा आप और ध्यान देना पड़ना था। Thank you.